तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो केन्या कबड्डी लीग है, इसका भाई जो आज के दिन का लास्ट मैच और टूर्नामेंट का पचपनवा मैच जो कि खेला जाएगा Kiambu Pluckers KC versus UON Tigers KC के बीच में। तो इन दोनों ही टीम्स की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट देख लीजिएगा और वीडियो का कोई भी पार्ट आपको यहाँ से स्किप नहीं करना है, अदरवाइज इसमें आपका ही लॉस होने वाला है। लेकिन अगर आप वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखते हो तो आप यहाँ पर काफ़ी शानदार विनिंग कर सकते हो। काफ़ी शानदार का मतलब बहुत ही बेहतरीन विनिंग आप यहाँ पर कर सकते हो। अगर बात करें जीएल की तो 25 लाख रुपए की जीएल आपके लिए इस मैच में लगी हुई है। साथ ही साथ भाई स्मॉल लीग में आप बेहतरीन तरीके से थ्री मेंबर फोर मेंबर में अच्छी खासी विनिंग यहाँ से कर सकते हो। तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट देख लीजिएगा। अभी जो मैच खत्म हुआ है ना, उसमें आपका भाई आपको अल्ट्रा क्लीन स्वीप करवा के है। यहाँ पर आप देख सकते हो कोई सिंगल कॉन्टेस्ट हमने कम से कम 100 पॉइंट के अंतर से जीता है। कोई भी ऐसा कॉन्टेस्ट नहीं है जिसमें हमने 100 पॉइंट से कम के अंतर से विन किया हो, चाहे वो कोई भी कॉन्टेस्ट हो थ्री फोर मेंबर का, ठीक है। यहाँ पर आप देखो लगातार भाई ultra clean sweep small league में हम आपको करके दिखा रहे हैं। बार बार बोल रहा हूँ कि टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। कल के मैचेस के रिजल्ट मैंने आपको मॉर्निंग वाली वीडियो में भी दिखाए थे, अभी एक बार फिर से दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो ये भाई हमारे कल के रिजल्ट है। कोई अगर आसपास भी आपको दिखे तो एक बार आके बता जरूर देना। यहाँ पर आप देख सकते हो one sided winning prediction level पर गजब तरीके से आपका भाई आपको करवा रहा है। आप देख सकते हो बेहतरीन से बेहतरीन कॉन्टेस्ट आपके भाई ने विनिंग करवाई है। तो इसीलिए बोल रहा हूं इस मैच की भी जो फाइनल टीम्स होंगी ना दोस्त, वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के फर्स्ट कमेंट में आपको मिल जाएगा। दोनों जगह आपको लिंक मिलेगा। अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो मैं बार बार बोल रहा हूं एक बार जाइए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए। अब यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट है दोनों टीम्स की क्या कुछ पॉइंट्स टेबल में पोजीशन चल रही है वो देखते हैं एक बार। यहां से अगर आप देखोगे तो यूओटी की टीम आपको आठ मैच में से दो मैच जीत के नंबर दस पर दिखेगी, माइनस एक सौ बीस के स्कोर डिफरेंस के साथ। कियाम्बू प्लकर्स की बात करें, आठ मैच में से भाई इन्होंने एक मैच जीता और सात मैच आ रहे हैं, लेकिन भाई यहाँ पर स्कोर डिफरेंस इनका थोड़ा सा ठीक नजर आता है। तीन टीम यहाँ पर आप देख सकते हो, इन तीन टीम से काफी बेहतरीन यहाँ पर स्कोर डिफरेंस है इनका, ठीक है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज है वो उन ऊपर वाली टीम्स के लिए क्या है कि उन्होंने दो दो मैच जीत रखे हैं। अब यहाँ पर अगर बात करें मैच की तो चलिए मैच के बारे में आपको पूरी डिटेल से बताते हैं। दोनों टीम्स की starting 7 की बात करेंगे, कौन सी टीम के कौन से प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, कौन सी टीम के कौन से प्लेयर्स को आप ड्रॉप कर सकते हो, किस टीम के कौन से प्लेयर आपके लिए जीएल मिनी जीएल में इंपॉर्टेंट रहेंगे। बहुत सी ऐसी बातें जो आपके लिए इस मैच में इंपॉर्टेंट रहेंगे। यहाँ पर ये नौ परसेंट सिलेक्शन वाले खिलाड़ी आपके लिए क्या करेंगे, साथ ही साथ भाई यहाँ पर सोलह परसेंट सिलेक्शन वाले खिलाड़ी का बैकग्राउंड क्या है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है जो भाई आपको कोई भी नहीं बताता पूरे इस फैंटेसी फील्ड में कबड्डी के बारे में, जो आपका भाई आपको बताता है। तो इसी बात पर एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हाँ भाई, टेलीग्राम पर जरूर आ जाइएगा, क्योंकि लास्ट मिनट अपडेट्स, जैसे मान लो starting 7, मान लो कि हमने यहाँ से दो ऑलराउंडर ये वाले पिक कर लिए, ठीक है। अब मान लो यहाँ पर सी नंबुसवा खेल नहीं रहा और उसकी जगह पर भाई डी मवांगी खेल रहा है, तो इसको तो ड्रॉप करना ही करना पड़ेगा। लेकिन डी मवांगी को लेना या नहीं लेना, या फिर भाई एस मगेरो खेल रहा है इसको लेना या नहीं लेना, वो भाई आपको अपडेट टेलीग्राम पर पता लगेगी फाइनल मिनट्स की। अब चलिए कि अम्बू प्लकर से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर अगर बात करें तो एफ मवांगी लास्ट मैच खेले नहीं, अदरवाइज भाई जिस मैच में भी खेले एवरेज परफॉर्मेंस दिए, जिस हिसाब से टीम की परफॉर्मेंस है ना उस हिसाब से इनकी परफॉर्मेंस को आप काफी ज्यादा अच्छी भी बता सकते हो। तो बेहतरीन प्लेयर है, जरूर से आप इसे अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर अगर आप देखो तो लास्ट मैच में भी बंदे ने दो टैकल किए हुए हैं, उससे पहले वाले मैच में आप देखोगे तो यहाँ पर आप देखिए दो टच पॉइंट दो टैकल यहाँ पर किए हुए। यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर भी भाई आपको तीन टैकल करता दिखेगा। इसके अलावा पहले मैच में भी तीन टैकल किए थे, मतलब अच्छा प्लेयर है, जरूर से ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा एक जो प्लेयर आपको और इंपॉर्टेंट दिखेगा एन नगुरे, जिसके सिलेक्शन काफी कम है और ये प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकता है। इवन भाई सी वी सी भी आप इन्हें ट्राई कर सकते हो, जीएल मिनी जीएल में तो आप इन्हें कैप्टनसी भी दे सकते हो, ठीक है। अब चलिए भाई बात करते हैं यहाँ से ये काम क्या करेंगे। ये आपके लिए भाई दोनों काम करके दे देंगे, रेडिंग भी कर देंगे प्लस डिफेंस भी कर देंगे। बेहतरीन ऑलराउंडर प्लेयर है, जरूर से ट्राई कीजिएगा। जी गितोंडा की बात करें, अगेन एक ठीक ठाक प्लेयर है जो लास्ट के दो मैच में अच्छा करके आ रहा है। यहाँ पर देखोगे सेकंड लास्ट मैच में तीन टैकल, बिल्कुल लास्ट मैच की बात करो तो यहाँ पर आपको दो टैकल दिखेंगे। तो अच्छा प्लेयर है, जरूर से अपनी टीम में रोटेशन के तौर पर ट्राई कर सकते हैं। हम कियाना की बात करें, अगेन भाई लास्ट मैच में दो टैकल एक टच पॉइंट, रोटेशन के तौर पर जीएल मिनी जीएल में जरूर से ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर अगर बात करें तो सी नंबुसवा आपको दिखेंगे जो सिर्फ एक मैच में थोड़े एवरेज रहे थे, उसके मतलब फ्लॉप रहे थे, एवरेज नहीं कह सकते इसे हम। और उसके अलावा हर मैच में अच्छी खासी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, जरूर से आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, ठीक है। और मैं तो ये रिकमेंड करूंगा कि आप इन्हें अपनी टीम के में सीवीसी के तौर पर भी देख सकते हो। एफ डेनिस की बात करें, लास्ट मैच खेले नहीं, उससे पहले भाई यहाँ पर ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिया, स्टार्टिंग के तीन मैचेस में तो कमाल किया है, सुपर टेन भी लगाया, प्लस भाई टैकल भी यहाँ पर अच्छे खासे किए। यहाँ पर आप देखोगे छह टच पॉइंट एक टैकल पॉइंट, इससे ऊपर फिर से चलोगे तो फिर से सुपर टेन और दो टच, टैकल पॉइंट, बहुत ही तगड़ा प्लेयर जरूर से ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा कोई इंपॉर्टेंट प्लेयर दिखेगा नहीं। यूओटी की बात करें तो यहाँ पर आपको जे किनविया दिखेंगे, जो लास्ट मैच में आप देखोगे तो भाई यहाँ पर आठ टच पॉइंट निकाल रेड पॉइंट निकाल कर लेके आए थे, जिसमें सात टच पॉइंट और एक यहाँ पर भाई आप देख सकते हो बोनस पॉइंट इन्होंने निकाला था। तो बेहतरीन प्लेयर है, ट्राई आप जरूर से कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आपको रेडिंग सेक्शन में इनकी तरफ से भी कोई खास कमाल करने वाला प्लेयर नहीं दिखेगा। बात करें ऑलराउंडर सेक्शन में तो ऑलराउंडर सेक्शन में इनकी तरफ से तीन प्लेयर काफी अच्छे। अब यहाँ पर विक्टर खंडीसा की बात करें, इनका ये भाई सीजन बिल्कुल खराब गया, इन, इनके मतलब क्या ही ब्लेम करे यार, बहुत ही शानदार प्लेयर है बट क्या ही करे, जब चल ही नहीं रहा तो हमारे लिए खराब ही रहा ना। अब यहाँ से अगर एस मगेरो खेलेगा तो खेलेगा और पहले भी गा सामने वाले टीम को कैप्टनसी दे सकते हो इजीली, ठीक है। अगर नहीं खेलता तो भाई फिर बात अलग है। एस करांजा को आप अपनी टीम में रख सकते हो, लास्ट मैच में आप देख सकते हो छह टच पॉइंट तीन बोनस पॉइंट, इसके अलावा दो टैकल अच्छे खासे ग्यारह पॉइंट दिए थे।
एस मगेरू की बात करें तो जिस मैच में खेले थे वहाँ पर चौदह टच पॉइंट निकाले थे। उससे पहले वाले मैच में देखोगे तो भाई चौबीस टच पॉइंट छः बोनस पॉइंट, यानी कि भाई super twenty plus I five दोनों एक ही मैच में लगा के बैठ गया था बंदा। यहाँ से अगर बात करो तो एम रेमंड, मैंने क्या बोला था, एक मैच में परफॉर्मेंस आ गई, अब यहाँ पर फिर से आपको दो तीन मैच इसके खराब जाते दिखेंगे। यहाँ पर आप लास्ट के दो मैच में परफॉर्मेंस देख सकते हो। इसके अलावा भाई और तो कोई यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्लेयर मेरे को नजर नहीं आ रहा है इनकी तरफ से। अब अगर बात करें भाई टीम की तो चलिए मैं आपको टीम बना के दिखाता हूँ। यहाँ से अगर बात करें तो देखिए एस मबूरू को मैं अपनी टीम में रखूंगा। इसके अलावा यहाँ से डी बेगामू की बात मैं लास्ट टाइम करना भूल गया। यहाँ पर आप देख सकते हो पांच इन्होंने टैकल किए हुए, बेहतरीन प्लेयर, जरूर से आप इसे अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ से अगर बात करें ऑलराउंडर सेक्शन में तो एस करांजा आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। अभी के लिए मैं सी नंबुसवा को ट्राई कर रहा हूँ, लेकिन अगर एस मगेरो खेल जाता है तो भाई मेरी टीम में एस करांजा की जगह एस मगेरो भी हो सकता है। अब अगर बात करें भाई यहाँ पर रेडिंग सेक्शन की तो यहाँ पर जे किनवे आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहो तो आप यहाँ पर भाई एफ डेनिस को अपनी टीम में रख सकते हो। और पांचों प्लेयर भी भाई मैं यहाँ से KIP की टीम की तरफ से लूंगा, जो कि एफ मवांगी रहेगा। लास्ट मैच खेला नहीं है, अगर खेलेगा तो भाई पहले भी सामने वाले टीम को। अगर ये नहीं खेलता है तो भाई नीचे आपको और दो अच्छे ऑप्शन, सॉरी भाई एन नगूरे के बारे में कैसे बोल सकता हूँ यार, एन नगूरे मेरी टीम में रहेगा। और हाँ, अगर यहाँ से मान लो बी नगामू नहीं खेलता है या फिर यहाँ से भाई रेडिंग सेक्शन में एफ डेनिस नहीं खेलता तो भाई उस कंडीशन में आप क्या करोगे? तो अगर एफ डेनिस नहीं खेलता तो यहाँ पर जी गितोंडा या एम कियाना, इन दोनों प्लेयर में से किसी एक को रख सकते हो। एम कियाना या फिर भाई जी गितोंडा, इन दोनों में से किसी एक को। मैं अभी के लिए एम कियाना के साथ जाऊंगा। तो टीम कुछ इस प्रकार की बन सकती है। अभी के लिए खैर मैं यहाँ से एम कियाना के ऊपर रिस्क नहीं ले रहा, क्योंकि मेरे को लग रहा है कि यहाँ से भाई प्लेयर हमारा खेल जाएगा एफ डेनिस, तो मैं इसी को ले रहा हूँ। कैप्टनसी की बात करें तो यहाँ से एस करांजा को कैप्टनसी देंगे। वीसी की अगर बात करें तो वीसी भाई फिर आप यहाँ से दे सकते हो सी नंबुसवा को, लेकिन अगर आप सेफ जाना चाहो तो कैप्टनसी यहाँ से दे सकते हो एस का सी नंबुसवा को, और वीसी यहाँ से दे सकते हो एस करांजा को। लेकिन मेरी जो फाइनल टीम रहेगी उसमें अगर प्लेयर खेलते हैं तो भाई सी वीसी कुछ इस प्रकार से रहेंगे, वीसी रहेगा एन नगुरे कैप्टन रहेगा यहाँ पर नंबुसवा। अब यहाँ पर टीम प्रीव्यू की भी बात करनी जरूरी हो जाती है, तो टीम प्रीव्यू में आपको एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट फाइनल टीम है, यही हमारी टीम रहेगी। कोई भी अगर चेंजमेंट होता है तो डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम पर आपको दी जाएगी। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो के फर्स्ट कमेंट में दिए गए हैं। अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी हमारी फाइनल टीम रहेगी दोस्त वो आपको टेलीग्राम पर ही मिलेगी। अगर बाई चांस लिंक वर्क ना करे तो आपको क्या करना है वो भी आपका भाई आपको बताएगा। उससे पहले भाई सबसे पहले देखिए रिजल्ट आप लोगों ने देख ही लिए होंगे, नहीं देखे तो भाई जाके देख लीजिएगा। लेकिन अगर मान लो लिंक वर्क नहीं कर रहा तो आपको क्या करना है, तो आपको सीधा सर्च वाले आइकन पर क्लिक करना है, at the rate K P M team लिखना है, और जो आपको टॉप पर चैनल दिखे, ये जो टॉप पर चैनल दिख रहा है यही चैनल आपको ज्वाइन करना है। ये जो नीचे तीन चैनल दिख रहे हैं बिल्कुल फेक चैनल है, कोई हमारे नाम पर फ्रॉड करने की कोशिश करेगा तो मत होना उनके साथ, मतलब मत करवा लेना भाई फ्रॉड अपने साथ। और यहाँ पर अगर बात करें तो इसी चैनल पर आपको आकर ज्वाइन हो जाना है, ठीक है। बाकी मैं मिलता हूँ दोस्तों आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए आप इस टीम को सेव करके रखिएगा, और तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं भाई टेलीग्राम चैनल पर।